हेलो नमस्कार दोस्तों मैं संजीव स्वास करता हूँ आपने यूटीब चानल कोईन मेडिया में दोस्तों जैसे आज आपने थमनेल देख लिया होगा कि टू रूपीस का क्रोस कोईन लगा हुआ है जो कि दोस्तों इसमें कुछ अलग-अलग तरीके के प्रकाश में आये थे कोईन 2005-2006-2017 में कुछ खास कोईन है तीनों सं में खास कोईन है तो आपको बद ढूनना पड़ेगा तो बिल्कुल ध्यान से सई से ठीक से समझना वीडियो आपको एक बारी में समझना में नहीं आएगी तो प्लीस आप दुबारा से वीडियो समझना उसके बाद कमेंट कर करना ठीके दोस्तों और दोस्तों वीडियो पसंद आ जाए तो लाइक, शेयर, कमेंट जरू करना आप एक्चली दोस्तों वीडियो आने थी है स्टेक कोईन मेडिया वाली तो एक सब्सक्राइबर है जो राज यादब जी है इन्होंने दोस्तों ये कोईन के पूछा था त आपके पास कोई खास कोईन है या नहीं है इसलिए इन्होंने जो सवाल पूचा है है स्टेक कोइन मेडिया सर मेरे पाथ दो रूपे का क्रोस कोईन है 2 रूपे के क्serोइन रेर होते है 2005 ये 2006 में प्लीस गाइड कीजिए सर इनके पास कुछ सिक्के भी है तो मैं आपको वीडियो देख रहे हैं उन सबको गाइड कर रहा हूं एक ही बारी में आप ठीक से बस समझ लेना एक्सप्लेंग करूँगा बहुत ही अच्छे से बारी किया समझाऊंगा वीडियो जरा भी स्किप करोगे तो मिस हो जाओ गया ठीक है इसकिप ना करना ठीक से समझना बहुत आए तीनो सन में तो वीडियो स्टार्ट करते हैं तो देखिए तो दोस्तों आप देख रहे हैं टू रूपिस का युनिटी इन डैवर्सिटी यह जो थीम थी दोस्तों क्रॉस कोईन भी बोला जाता है इसको ठीक है तो यह आयते यह दोज़ापांच दोज़ाच्छे और 2007 में अब दोस्तों पहले मैं आपको explain कर देता हूँ जो सही से वीडियो देख लेना बस मैं पहले आपको जो mint और year उससे जो rare है पहले वो मैं अलग कर देता हूँ sorry दोस्तों rare नहीं skates ठीक है मैं आपको पहली वो clear कर रहा हूँ तो सुनिए आपके पास लिख लेना match कर लेना तब अलग रख लेना अपना coin चार्ट के ठीक है दोस्तों जो ऐसे coin आयते है सबका metal था stainless steel weight था लगबग 6 gram ठीक है size इसका 26 mm है thickness इसकी 1.5 mm है shape इसकी round है Bombay, Hyderabad, Calcutta, Noida चारों मिन्टों में डलाई हुए है अपने इंडिया की तो ये चारों मिन्टों में coin छपे हैं तो आपको इसमें से कौंग कौं से सिक्के हैं जो scarce category में आने वाले future में rare हो जाएंगे mint और year के साब से ठीक है मगर जो मैं आपको बताने वाला हूँ वो मैं last में बताऊंगा पहले मैं इसमें आपको clear कर देता हूँ कि आपको इन में से कौं कौं से अलग करने चाहिए coin जो आपको future में फायदा देंगे तो ये देखिए आप पहले 2005 का बता रहा हूँ देखें दोस्तो 2005 में केलकेटा मिंट और हैदरबाद मिंट नोइडा मिंट और मॉंबाई मिंट चारो मिंटों में आयते कौं अब मैं कुछ बारी के बताने वाला हूँ ठीक से सुनना वो मैं बाद में explain करूँगा large और वो क्या बता रहा हूँ मैं आपको पहले आप यह अलग कर लिजिए कलकेटा मिंट के लार्ज मिंट के है अगर आपके बाद UNC में कोईन है तो UNC में उसके आज भी 50 रुपे से 70 रुपे मिल सकते हैं इस 2 रुपीस के ठीक है एकदम real value बता रहा हूँ क्योंकि दोस्तो large date से है वो large date है कलकेटा मिंट में वो मैं अभी आपको explain करूँगा और किसी में mint भी है और किसी में जो रुपे लिखा है वो भी large में है तो आगे आपको सब कुछ पता लगेगा अभी जो मैंने आपको बताया वो आप अलग कर लिजिए कलकेटा मिंट के large बड़ी जो date लिखी होगी value मैंने आपको बता दिये UNC में 70 रुपे तक मिल सकते हैं आज की date में आगे और ज़्यादा वहेंगा होगा ये coin अगर आपके बाद नोईडा मिंट का है तो नोईडा मिंट के अभी भी आपको 30 रुपे तंग मिल सकते हैं दोस्तों UNC कंडिशन में ठीक है date आप arrow के बादे हम से देख सकते हैं कौन से sun पर बता रहूं मैं आपको ठीक है sun जो लिखा है वो small भी है और large भी है दो तरीके के small आयते dive right ही है दोस्तों इसी लिए भेंगे होए हैं ये coin ये यादव जी ने पूछा है तो इस पर full वीडियो बनाना बनता है थोड़ा time जरू लगेगा मगर आप अच्छे से समझ जाएंगे इसमें आपको noidament और Calcutament मैंने आपको बता दी है ये आप collect कर दीजिए आगे future में फाइदा बहुत होगा ठीक है तब 266 में आप देखिए कौन सा है दोस्तों 266 में जो coin आयते है Calcutament, Hyderabad mint, noidament और Mumbai mint ठीक है चारों मिंटों में डलाई हुई है इसमें Calcutament के ज़रा कम coin आपको नजर आएंगे तो उसकी value आपको 300 रुपेज यूएंसी कंडिशन में मिल सकती है Squares category का coin है दोस्तों Calcutament का ठीक है अब जो मैं बता रहा हूँ आपको 2006 में जो Mumbai mint ने काम किया था तो उसमें गलती हुई है coin में और वो गलती की वज़े से उसकी value यूएंसी में आपको मिल सकती है पूरे 80 रुपे 2 रुपेज के coin के दोस्तों जो आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे है इसमें जो Mumbai mint का निशान है आपको इसमें double struck हो गया है ठीक है ना मलब दो बार डाई एक ही उसमें mint पर छपी है तो उसको double struck बोलते हैं दोस्तों आप ठीक से देख लिजिए ये mint है अब मैं आपको अच्छे से अभी explain करूँगा mint पर double struck आपको समझ में आ जागा उसकी value मैं आपको बता दिये हैं 80 रुपे UNC condition में आपको मिल सकते हैं आज की rate में scarce category के कोई ना दोस्तों जो बता रहों खास है और जो normal है वो normal ही है जिसमें small होगी mint ये वाली थोड़ी सी बड़ी होगी नीचे की तरफ चोंच भी होगी अलग ही आपको समझ में आ जागी अब 27 पर आ जाते हैं 27 में दोस्तों Calcutta mint, Hyderabad mint और Noida mint Sorry, Mumbai mint, Noida mint का काम नहीं है तो इसमें Mumbai mint है, Hyderabad है और Calcutta है तो Mumbai mint के थोड़े इसमें scarce category के हैं coin तो value UNC में जाती है आज की date में 30 रुपेस दोस्तों ठीक है तो ये खास coin है जो की 5% बने है बस तो दोस्तों इससे value इसकी आगे future में और ज्यादा पड़ेगी तो Mumbai mint के आपको 27 के cross coin क्लैक करने चाहिए जो आप अपनी skin पर देख रहे हैं अगर Mumbai mint है तो आप रख लीजिए, बेचने की भी जरूत नहीं है, जल्दबाजी करनी है तो आप बेच सकते हैं आपका decision है, अब दोस्तों मैं आपको क्या फरक दिखा रहा हूँ, यह आप देखिए और अभी तो रुको, climax अभी बाकी है यह देखें दोस्तों, 2005 के दोनों date मैंने आपके लिख दिए, 2005 जो लिखा होता है आप X में आराम से देख सकते हैं, large और small कौन से हैं, ठीक है जो जो लार्ज लिखा हुआ है, यह बड़ा वाला, यह वाला scares category में कोई नाता है अपने कोईन से match करना, arrow के माध्यम से समझीए, यह वाला आपको scares category में रखना है scares category में यह है, मगला आप समाल के रखना है, ठीक है और जो भी कोईन बताता हूँ, वो अलग रखके, पन्नी में बंग करके रखना दोस्तो कोईन आपके खराब हो जाते हैं, तो value पर एसर पड़ता है इसलिए बोलता हूँ, कोईन जो मैं आपको बताता हूँ, वीडियो के माध्यम से, उसको आप समाल के रखे दोस्तो information पसंद आ रही है, तो अभी like ठोक देना, बाद में आप बूल जाएंगे तो दूसरी information देखिए, दोजाच छे में आपको क्या देखना है अब देखिए दोस्तो, ये दोजाच छे का है, die 3 का, ठीक है इसमें आप देखिए, दोजाच छे कैसे लिखा हूँ, 6 को देखिए 6 में आपको फरक दिख रहा होगा, ठीक है तो इस तरीके का आपको दोजाच छे लिखा हूँ दिखे तो उसको भी आपको समाल के रखना कोईन है क्योंकि ये 3 के 3 दाई वराइटी कोईन है दोस्तो जो 2 रूपीस में अलग-अलग मिंट की तरफ से आयते 6 देख लिए आपने, अब इसमें नीचे देखी है मिंट, ये आप देख रहे हैं मॉंबाई मिंट नीचे की तरफ चोंच है इसमें दोस्तो ये डवल डाईस के उपर चली हुई है तो इसकी ठीकनेस भी आपको देख रहे हो थोड़ी मोटी है ऐसी 6 में भी ठीकनेस थोड़ी मोटी दिखेगी आपको अलग कोईन से तो ऐसे भी कोईन आपको मैंने बेल्यू बता दिये काफी अच्छी आपको दिला सकते हैं UNC कंडिशन में आपके पास है फ्यूचर में आपको बहुत अच्छा बेनिफिट मिलेगा इसको रखिए बेचने की जल्दवाजी ना करना मेरी कहना मानो तो बाकि आपकी मर्जी है यह देखे दोस्तों यह जो 27 के परकाश में आये थे इसमें आपको लार्ज डवल क्रोस कोईन दिख रहे हैं और स्मॉल डवल क्रोस कोईन दिख रहे हैं तो यह आप एरो के मात्रा है वो बिल्कुल कोईन से चिपक गई है और इस वाली रुपे की मात्रा को आप देखिए मैं आपको सर चब्दों में समझाता हूँ जो आपको हिंदी में मैं बिल्कुल किलियर समझा पाऊँ और दिखा के अब arrow के मैंदम से दूसरे coin पर देखिए इसमें आपको space दिख रहा है ठीके दोस्तो जो ये large वाला है ये scarce category का है वो जो है normal है ठीके ना आपको ये large वाला collect करना चाहिए मैंने आपको बहुती सरल सब्दों में explain करने की पूरी कोशिश किये दोस्तो फिर भी आपको कोई दिक्कत आ रही है तो आप वीडियो दुबारा से देखेंगे तो मैंने जैसे समझाए में को पूरी उमीद है आप समझ जाएंगे मेरी वीडियो देखके आपको वीडियो पसंद आईए तो दोस्तो लाइक जरू करना आपके एक लाइक से मेरा काफ ज़्यादा होसला बढ़ता है कि मैं आपके लिए और अच्छे-च्छे इंफरमेशन लाता रहूंगा अगर आपको कोई भी सवाल पूछने है आपका सवाल नहीं आ रहा तो दोस्तो वेट कीजिए जरूर आपका सवाल आएगा नहीं तो दोस्तो मैं को दुबारा आप रिमाइंडर कर दीजिए आपने बहुत पुराना सवाल पूछा हुआ है तो वो आप नहीं आ पाएंगे क्योंकि दोस्तो लोटरी जो सिस्टम होता है डिवाइंड होती रहती है न्यू तरीके से ठीक है न तो आप न्यू इस वीडियो के नीचे कमेंट कर देना बिल्कुल आपका लोटरी में सवाल लिया जाएगा मगर आपको ये है स्टैक कोईन अब इडिया लखना जरूरी है उसके बाद में कोईन की फुल इइंफरमेशन लिखना कौन से सन की कौन से मिट की कोन सा रुपिया है या 50 पैसा है 10 पैसा है किसके इंफरमेशन चाहिए आपको अगर अपका सवाल आएगा तो पूरे फुल डिटेल होगी पाकिस्तान में भी देख रहे हैं आप कहां से देख रहे हैं इंडिया में तो में को बिल्कुल आप कमेंट करके बताना दोस्तों ठीक है हिमाचल से हैं बंगाल से हैं वेस्ट बंगल कॉलकता कहीं से जैपूर से यह दिल्ली से जहां से भी है में को आप कमेंट करके बताना त के बाइ टेक केर